Hello dear students, once again welcome back to our channel Gyanlab. So आपको बैक टू बैक मैं इस चैप्टर के डिलीटेड पार्ट के वीडियोस देते जा रही हूँ एंड I hope कि आप उसी तरीके से अपना सारा डिलीटेड पोर्शन भी कवर कर रहे हैं। अ, आपसे मुझे दो चीज़ें रिक्वेस्ट करनी है। सबसे पहली चीज़ कि मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताओ कि ये चैप्टर ख़त्म होने के बाद मैं चैप्टर नंबर सिक्स का डिलीटेड वाला पार्ट कवर करूँ या फिर चैप्टर नंबर नाइन का कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन का जो आईज एंड ईयर्स वाला पार्ट है वो वाला पार्ट पहले कवर करूँ। चैप्टर सिक्स भी इंपॉर्टेंट है, चैप्टर नाइन भी इंपॉर्टेंट है। सो दोनों में से कौन सा पार्ट आपको पहले कवर करवाना है कमेंट करके बताओ। ये मेरी पहली रिक्वेस्ट थी। और दूसरी रिक्वेस्ट कि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों के साथ इस चैनल को शेयर करो, क्योंकि बच्चों सच में आपके पास बहुत कम टाइम बचा है और इतने कम टाइम में हमको काम बहुत सारा करना है। तो आपके पास ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड्स तक आप ये चैनल शेयर करोगे, महाराष्ट्र के हर एक बच्चे तक ये चैनल पहुंचेगी, तो उनका कितना फ़ायदा होगा इसका आपको कोई अंदाज़ा नहीं है, क्योंकि आपको भी पता है महाराष्ट्राचे जास्त करून मुलं एकदम एंड मोमेंटला अभ्यास करायला स्टार्ट करतात। तो प्लीज़ अभी ऐसे बच्चों पे मुझे गुस्सा तो आता है, बट ठीक है, आपलेच मुलं आहेत, काय करू शकतो, जास्तीत जास्त ओरडा देऊ शकतो, अजून काय नाही। तो ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों तक चैनल को शेयर करो ताकि उनकी हेल्प हो सके और उन तक ये कंटेंट पहुंच सके। तो let's start with our today's topic. हमने 5.5 तक का डिलीटेड पार्ट कवर किया था। 5.6 वाला जो टॉपिक है ये मैंने ऑलरेडी पढ़ाया हुआ है चैनल पे, तो 5.6 वाला टॉपिक आप मेरे ओल्ड वीडियो से देख सकते हो, जिसमें मैंने बहुत ही वंडरफुल तरीके से कॉन्सेप्ट कवर किया है। आज मैं स्टार्ट करने वाली हूँ 5.7 वाला टॉपिक। देखो, बार बार जो टॉपिक मैंने पढ़ा दिया है उसी टॉपिक पे वापस से वीडियो बना के टाइम वेस्ट करूँ, इससे अच्छा है कि पहले मैं वो टॉपिक कवर करूँ जो मैंने नहीं पढ़ाया है। जब आगे बाद में टाइम मिलेगा तो मैं फिर से न्यू न्यू, सेम वीडियो पे न्यू टॉपिक, मतलब सेम टॉपिक पे न्यू वीडियो बना दूंगी, लेकिन अभी के लिए अपन टॉपिक रिपीट नहीं करेंगे। ऑलरेडी ओल्ड वीडियो जिस टॉपिक पे है आपको वो वीडियो ओल्ड वीडियो ही देखना है, और जो टॉपिक पे वीडियो ही नहीं है मैं पहले वो न्यू टॉपिक कवर करूंगी, ठीक है। चलो, तो आज हम स्टार्ट करते हैं अपने mechanism of organic evolution के साथ। अब इसकी थ्योरी में क्या दिया है, एक्चुअली ना इसके आधे से ज़्यादा टॉपिक 5.6 में हमने कवर कर लिया है, तो ये वीडियो ज़्यादा लंबी नहीं होने वाली है। देखो, organic evolution के मैकेनिज्म में हमको क्या बताया है, one has to give the importance to the population while considering the mechanism of evolution. जब हम evolution की बात करते हैं, मतलब अभी सिंपल भाषा में अगर मैं बोलूँ तो जब हम बोलते हैं कि समाज को बदलना चाहिए, तो समाज कब बदलता है? जब सारे लोग बदलते हैं, है ना। किसी एक इंसान के बदलने से समाज बदल सकता है क्या? नहीं। हाँ, एक इंसान अगर अपनी सोच बदलेगा तो उससे शुरुआत हो सकती है, लेकिन पूरी सोसाइटी कब बदलती है? जब सारे सोसाइटी के मेंबर्स बदल जाते हैं। तो वैसे ही जब हम evolution की बात करते हैं तो evolution किसी एक सिंगल इंडिविजुअल में नहीं होता, पूरे के पूरे पॉपुलेशन में जब चेंजेस होते हैं तो उन चेंजेस को हम evolution बोलते हैं। ओके, तो when population evolves Not only single member but when the population evolves then it is called as evolution. इसमें एक सिंगल इंडिविजुअल का रोल क्या रहता है मैम? मतलब आप, आप ऐसा मत सोचो कि अरे मैम ने बोला कि एक इंसान के बदलने से कुछ नहीं होता तो छोड़ जाने दे, मैं भी नहीं पढ़ाई करूँगा, मेरे अकेले पढ़ाई करने से क्या होगा। ऐसा नहीं है। एक सिंगल बोलते हैं ना, बूंद बूंद से घट भरता है। छोटे छोटे आप गल्ला कैसे भरते हो, रोज उसमें पाँच पाँच रुपए डाल के आप अपना पिगी बैंक भरते हो। वैसे ही सिंगल सिंगल इंडिविजुअल जब अपने न्यू जेनेटिक कैरेक्टर्स आगे पास ऑन करते हैं, न्यू जनरेशन को देते हैं, तो धीरे धीरे करके हमको पूरा जो पॉपुलेशन मिलता है उसमें हमको न्यू कैरेक्टर्स देखने को मिलते हैं और उसको बोलते हैं evolution. सबसे पहले तो evolution मतलब क्या? Evolution यानी कि बदलना, बदलाव। अच्छा भी हो सकता है, खराब भी हो सकता है, बट बदलना। और बदलाव कैसे आता है? जब पूरा पॉपुलेशन अपने अंदर चेंजेस लाता है। पूरे पॉपुलेशन में चेंजेस कैसे आएँगे? जब सिंगल सिंगल इंडिविजुअल अपने कैरेक्टर्स आगे पास करेंगे। तो नीचे हमको कुछ बेसिक प्रोसेसेस दिए हैं जिनसे हमको evolution समझने में आसानी होती है। पहला प्रोसेस है म्यूटेशन, जो हमने अभी म्यूटेशन थ्योरी देखी और 5.6 में भी हमने जेनेटिक म्यूटेशन पे टॉपिक कवर किया है। Gene recombination, gene flow, genetic drift, natural selection, isolation, speciation, पूरा 5.6 का टॉपिक इधर रिपीट किया। आपको पता है ये चैप्टर इतना बड़ा क्यों है? क्योंकि इस चैप्टर में ना हर टॉपिक 3 बार रिपीट किया है। Every topic is repeated 3 times. Natural selection का टॉपिक 3 बार है, जीन फ्लो 3 बार है, जेनेटिक ड्रिफ्ट 3 बार है, सब कुछ इतना बार रिपीट किया है, इसीलिए ये चैप्टर इतना बड़ा हो गया है। ओके, तो पहले बात करते हैं म्यूटेशन के ऊपर। These are permanent heritable changes in the genetic material of an organism. यानी कि अगर आपके डीएनए सीक्वेंस में कोई चेंज होता है तो ये चेंज नेक्स्ट जनरेशन में पास ऑन होता है। और देखो इधर क्या बताया है कि ये म्यूटेशन का टॉपिक हम ऑलरेडी इस चैप्टर में पहले पढ़ चुके हैं, it is already described earlier in this chapter, तो वापस क्यों दिया है ना, फोकट टाइम पास करते हैं ये लोग। तो जीन म्यूटेशन से क्या बनता है, न्यू जीन्स, न्यू अलील्स बनते हैं, यानी न्यू कैरेक्टर्स एक्सप्रेस होते हैं, जिसकी वजह से हमारा जो जीन पूल है वो ऐड हो जाता है। जीन पूल म्हणजे काय, अभी समझो आपके घर में 5 लोग रहते हैं, ठीक है, तो ये 5 लोग के पास 500 जीन्स है, तो ये 500 जीन्स को हम बोलते हैं जीन पूल। अभी इसमें समझो म्यूटेशन हुआ, म्यूटेशन के वजह से एक नया जीन आया, ठीक है, तो ये हो गया 501, तो ये जीन पूल बढ़ गया, इसको बोलते हैं जीन पूल। तो म्यूटेशन अलग-अलग टाइप का होता है, frame shift mutation, point mutation. Frame shift mutation हमने थर्ड चैप्टर में पढ़ा है, अ, फोर्थ चैप्टर में, मॉलिक्यूलर बेसिस ऑफ इनहेरिटेंस में। इस चैप्टर में हमने पॉइंट म्यूटेशन पढ़ा था। व्हाट इज पॉइंट म्यूटेशन? जब आपका सिंगल, सिंगल, अ, नाइट्रोजन पेयर यानी कि बेस पेयर चेंज हो जाता है, तो इसके वजह से जो कैरेक्टर्स चेंज होते हैं उसको बोलते हैं पॉइंट म्यूटेशन। नेक्स्ट आता है जीन रिकॉम्बिनेशन। हमने ये भी इस चैप्टर में पहले पढ़ा है।
तो these are variation produced due to coming together of alleles. देखो जीन रिकॉम्बिनेशन, रिकॉम्बिनेशन मतलब क्या होता है, जब आप दो अलग-अलग जेनेटिक सीक्वेंसेस को एक साथ कंबाइन करते हो, और ये जेनेटिक सीक्वेंसेस एक साथ कब कंबाइन होते हैं, ड्यूरिंग सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। तो genetic recombination occurs due to random union of gametes, यानी कोई भी होमोलोगस गैमेट, ठीक है, कोई भी होमोलोगस गैमेट्स जब एक साथ फ्यूज होते हैं, एक साथ आते हैं, जैसे एक गैमेट मेल से एक गैमेट फीमेल से, तो उनके बीच में जो कैरेक्टर्स एक्सचेंज होते हैं, ये देखो ये जो कैरेक्टर्स एक्सचेंज हुए हैं इसके वजह से, यानी क्रॉसिंग ओवर के वजह से और चियास्मा फॉर्मेशन के वजह से जो न्यू कैरेक्टर्स एक्सचेंज होंगे, अब इसके वजह से हमको देखने को मिलेगा वेरिएशन, और वेरिएशन के वजह से मिलते हैं न्यू स्पीशीज, जिसको हम बोलते हैं evolution. समझ में आई बात सबको? समझ में आया क्या? यस एवरीबॉडी। चलो नेक्स्ट आता है जीन फ्लो। ये भी हमने पहले पढ़ लिया है, it is explained earlier in this chapter. Okay, तो what is gene flow? It is the transfer of gene during interbreeding of population that are genetically different. यानी कि समझो आपका कोई एक पर्टिकुलर जीन किसी दूसरे एनवायरनमेंट में जाके रहने लगे, यानी कि माइग्रेट कर ले। Gene flow is nothing but migration. Migration मतलब स्थलांतर, यानी कि या तो आप अपना गांव छोड़ के दूसरे गांव में चले जाओ, या तो दूसरे गांव का कोई आपके गांव में आ जाए। तो इसके वजह से जो आपके जेनेटिक कैरेक्टर में चेंजेस होंगे, जैसे समझो अ, आपका घर सिटी में रहता है और आप कोई गांव की बीवी लेकर आ गए हो, तो उसके वजह से पूरा आपके घर का माहौल बदल जाएगा। या आप गांव में रहते हो और किसी सिटी की लड़की से शादी करके उसको लेके जाते हो अपने घर में, तो उसके वजह से भी घर का माहौल चेंज हो जाता है। तो एमिग्रेशन यानी कि खुद बाहर जाना और इमिग्रेशन मतलब किसी को बाहर से लेकर आना, इन दोनों के वजह से हमारे अलील फ्रीक्वेंसी में चेंजेस हो जाते हैं। यानी कि आप खुद बाहर जाओगे तो आपके इधर का पॉपुलेशन कम होगा, यानी इधर का काउंटिंग चेंज हो जाएगा। जीन फ्रीक्वेंसी मतलब क्या होता है, ये मैंने 5.6 वाले टॉपिक में बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया है। देखो आपको मैं इसके सारे फोटोज दिखा देती हूँ, what is allele frequency and stuff. ये देखो जीन म्यूटेशन पहले हम पढ़ चुके हैं, री-, रिकॉम्बिनेशन पहले पढ़ चुके हैं, जीन फ्लो पहले पढ़ चुके हैं, जेनेटिक ड्रिफ्ट हम पढ़ चुके हैं, यस क्रोमोसोमल एबरेशन और जीन फ्रीक्वेंसी भी हम पढ़ चुके हैं। रुको आपको जीन फ्रीक्-, हाँ ये देखो अपना अलील फ्रीक्वेंसी वाला टॉपिक भी हम पढ़ चुके हैं कि what is allele frequency, gene frequency क्या होता है। ओके, यानी कि पर्टिकुलर जीन कितनी बार पॉपुलेशन में एग्जिस्ट करता है। तो अगर कोई भी ऑर्गेनिज्म आपके एरिया से आएगा या आपके एरिया से बाहर जाएगा तो उसके वजह से आपके एरिया का टोटल काउंट चेंज हो जाएगा, तो उसको बोलते हैं अलील फ्रीक्वेंसी। फ्रीक्वेंसी यानी कितनी बार वो पर्टिकुलर स्पीशीज रिपीट हो रहा है, ठीक है। तो अगर कोई स्पीशीज कम हुआ तो इधर माइनस हो जाएगा, कोई स्पीशीज ज़्यादा हुआ तो प्लस हो जाएगा, जिसकी वजह से चेंजेस होते हैं। So this is gene flow. Now comes genetic drift. यहाँ पे ये टॉपिक हम पहले पढ़ चुके हैं, बट इधर पे हमको दो इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल दिया है जो आपके बोर्ड्स के लिए वेरी इंपॉर्टेंट है, तो ध्यान से देखो। सबसे पहले जेनेटिक ड्रिफ्ट मतलब क्या, एकदम सिंपल भाषा में जो अपन ने पढ़ा था, ये बटरफ्लाई वाला एग्जाम्पल लिया था। जेनेटिक ड्रिफ्ट यानी कि किसी भी नेचुरल डिजास्टर के वजह से, अर्थक्वेक के वजह से, आग लगने के वजह से, फ्लड आने के वजह से, किसी भी नेचुरल डिजास्टर के वजह से अचानक से अगर हमारे पॉपुलेशन में चेंजेस होते हैं, कोई स्पीशीज गायब हो जाती है, स्मॉल पॉपुलेशन में जब चेंजेस होते हैं तो उसको बोलते हैं जेनेटिक ड्रिफ्ट। यानी कि समझो इधर से ये येलो स्पीशीज गायब ही हो गई, आग लगी जंगल में, जिसके वजह से येलो स्पीशीज जिस फ्लावर को खाती थी वो फ्लावर मर गया, जिसकी वजह से येलो बटरफ्लाई खत्म हो गई। तो ये तो नेचर के वजह से हुआ ना, नेचुरल डिजास्टर यानी फायर के वजह से। तो फायर के वजह से हमारे ऑर्गेनिज्म का फ्रीक्वेंसी चेंज हो गया, यानी इधर पे सौ बटरफ्लाई थे, इधर पे खाली सेवेंटी फाइव बटरफ्लाई बचे, तो फ्रीक्वेंसी चेंज हो गई। इसको बोलते हैं जेनेटिक ड्रिफ्ट। ड्रिफ्ट यानी चेंज। ओके, तो एनी ऑल्टरनेशन, ऑल्टरनेशन म्हणजे काय असतं, change in allele frequency in the natural population by chance. मैं बार बार बोल रही हूँ, बाय चांस मतलब क्या होता है, because of nature, natural disaster. मतलब हम इधर पे जानबूझ के किसी स्पीशीज को कम नहीं कर रहे हैं, नेचुरल डिजास्टर की वजह से अगर कोई स्पीशीज कम हो गई तो उसको बोलते हैं genetic drift. Concept of genetic drift दिया था हमको सी वॉल राइट नाम के बायोलॉजिस्ट ने, इसीलिए इनको हम बोलते हैं, इस प्रोसेस को हम बोलते हैं Sewall Wright effect. For example, अब इधर पे एक एग्जाम्पल दिया है, elimination of a particular allele from a population due to event like accidental death prior to mating or an organism of an organism, genetic drifts are random और डायरेक्शनलेस। देखो अभी इधर पे ये फायर, खेत में आग लग जाना, ये एक टाइप का एक्सीडेंट है। तो एक्सीडेंट के वजह से अगर कोई स्पीशीज गायब हो गई, कोई स्पीशीज एक्सटिंक्ट हो गई, तो वो स्पीशीज आगे हमको देखने को मिलेगी नहीं, यानी कि वो स्पीशीज खत्म हो गई, इसको बोलते हैं genetic drift. Okay, the effect of genetic drift is more significant in small population. देखो अगर समझो आपका कोई गांव है, वहां पे सौ लोग रहते हैं, आपके गांव में अर्थक्वेक आया, ऐसा होना नहीं चाहिए, बट अगर समझो आपके गांव में अर्थक्वेक आया, अब अर्थक्वेक के वजह से एक पूरा का पूरा फैमिली का जो घर है वो पूरा बर्बाद हो गया, तो उनका पूरा खानदान ही गायब हो जाएगा। और सौ लोग में से अगर पंद्रह लोग गायब हो गए तो दिख के आता है ना कि अरे बाप रे आज इतने कम लोग हैं, मतलब पंद्रह लोग गायब हो गए। अगर हजार लोग में से पंद्रह लोग गायब हुए तो इतना दिख के नहीं आएगा। जैसे अगर समझो आपके क्लास में चालीस बच्चे हैं, किसी दिन तीन चार बच्चे एब्सेंट रहेंगे तो टीचर को पता चलता है कि आज बच्चे एब्सेंट हैं। लेकिन अगर आपके क्लास में सौ बच्चे हैं और सौ बच्चे में से तीन चार बच्चे एब्सेंट रहेंगे तो पता चलेगा क्या? नहीं। तो जेनेटिक ड्रिफ्ट हमेशा स्मॉल पॉपुलेशन में ज़्यादा देखने को मिलता है। Due to genetic drift some alleles of a population are lost. कुछ अलील्स या तो गायब हो जाती है या तो इतनी कम हो जाती है कि आगे जाके एक्सटिंक्ट हो जाए, और कभी-कभी दूसरी स्पीशीज इंक्रीज हो जाती है। जैसे कि समझो इधर पे येलो स्पीशीज गायब हो गई, लेकिन अब कौन सी स्पीशीज इंक्रीज होंगी, ये ऑरेंज और वाइट वाली स्पीशीज इंक्रीज होंगी। तो एक गायब होगी तो दूसरी बढ़ेगी। कभी-कभी क्या होता है, sometime a few individuals become isolated. कभी-कभी अर्थक्वेक के वजह से, समझो अर्थक्वेक के वजह से आपका लैंड दो हिस्सों में डिवाइड हो गया, अब इधर पे एक स्पीशीज, इधर पे एक स्पीशीज, तो कभी-कभी कुछ इंडिविजुअल्स एक दूसरे से अलग हो जाते हैं, they become isolated from large population and they produce new population. वो न्यू जगह पे जाके न्यू पॉपुलेशन बनाना स्टार्ट करते हैं न्यू जोग्राफिकल एरिया में जाके, and the allele frequency of new population become different. So the original different drifted population becomes founder and the effect is known as founder effect. मतलब इसका मीनिंग समझाती हूँ। समझो ये आपका ओरिजिनल गांव है, ठीक है, इसमें से कुछ लोग माइग्रेशन कर लिए, कुछ फैमिलीज ने अपने आप को दूसरे ग-, जगह पे लेके चले गए, जैसे कुछ लोग गांव से शहर आ गए, सिटी में आ गए। अब सिटी में आके ये लोग अलग-अलग लोगों से शादी करेंगे और अलग-अलग फैमिली बनाएंगे, और 10 साल, 20 साल, 50 साल बाद हमको क्या देखने को मिलेगा कि इनमें से कुछ लोगों ने सरवाइव किया और कुछ लोग गरीबी के वजह से मर गए या वापस चले गए, और जो स्पीशीज बच गई, जो ओरिजिनल स्पीशीज से आई थी, ये स्पीशीज अपनी बन जाती है ओरिजिनल स्पीशीज, और ये स्पीशीज फाउंडर स्पीशीज है। फाउंडर यानी सबसे पहले ये लोग ही बाहर आए थे और इन्होंने अपना घर बसा लिया, तो इस इफेक्ट को हम बोलते हैं फाउंडर इफेक्ट। यानी कि जब स्पीशीज आइसोलेट होते हैं तो उसमें से जो स्पीशीज अलग जाके सेटल हो जाती है और फिर वो अपने आगे का न्यू फैमिली बनाती है, तो उस ओरिजिनल स्पीशीज को बोलते हैं फाउंडर स्पीशीज और इस इफेक्ट को बोलते हैं फाउंडर इफेक्ट। और एक एग्जाम्पल है बॉटल नेक इफेक्ट का। What is bottleneck effect? Same founder effect के जैसा है, सेम, खाली नाम अलग है। It is seen when much of a population is killed due to natural disaster. देखो फाउंडर इफेक्ट में क्या हो रहा है, माइग्रेशन हो रहा है। Please understand the difference. Founder effect में क्या हो रहा है बेटा, माइग्रेशन हो रहा है। हाँ, फाउंडर इफेक्ट में माइग्रेशन हो रहा है। बॉटल नेक इफेक्ट में मर्डर हो रहा है या सुसाइड या डेथ, व्हाटएवर। तो समझो आपका ग्रुप ऑफ पॉपुलेशन है, इसमें से कोई स्पीशीज मर गई, ये स्टार वाली स्पीशीज मर गई, तो दूसरी स्पीशीज ऑटोमेटिकली पूरा कब्जा जमा लेगी और ग्रो हो जाएगी। सो बॉटल नेक इफेक्ट में ये आपका पेरेंट पॉपुलेशन है जिसमें से आपके कुछ स्पीशीज, येलो वाले स्पीशीज का पॉपुलेशन एकदम से कम हो गया, येलो वाली स्पीशीज एकदम से ड्रास्टिकली रिड्यूस हो गई, यानी मर गई। तो अब उसके वजह से जो स्पीशीज ज़्यादा है वही स्पीशीज का पॉपुलेशन आपको ज़्यादा देखने को मिलेगा। इसको बोलते हैं बॉटल नेक इफेक्ट, यानी कंपटीशन ख़त्म कर देना। तो बॉटल नेक इफेक्ट में क्या होता है, death of one species, death of one species by natural disaster. और फाउंडर इफेक्ट में क्या होता है, माइग्रेशन। फाउंडर इफेक्ट में क्या होता है, माइग्रेशन की वजह से इधर कोई मर नहीं रहा है, बस जीन्स अलग हो गए।
नेचुरल रीजन की वजह से जीन्स ने खुद को अलग कर लिया, so that is founder effect, और एक स्पीशी का evolution हुआ। और बॉटल नेक इफेक्ट में एक स्पीशीज की डेथ हो गई जिसकी वजह से दूसरी स्पीशीज का evolution हुआ, so that is bottleneck effect. ठीक है, अब देखो हमको इधर पे कुछ कॉन्सेप्ट, मैंने आपको बोला ना इस चैप्टर में एक एक प्रोसेस चार चार बार रिपीट किया। अभी देखो नेचुरल सिलेक्शन फिर से आ गया। नेचुरल सिलेक्शन कितनी बार हमने पढ़ा, हाँ, लेकिन इस टॉपिक में हमको नेचुरल सिलेक्शन के तीन टाइप्स दिए गए। देखते हैं, पहले तो नेचुरल सिलेक्शन क्या होता है। It is a process by which better adapted individuals with useful variations are selected by nature and they leave greater or more number of progenies, यानी कि डिफरेंशियल रिप्रोडक्शन। मतलब क्या बोला गया है कि जो स्पीशीज खुद को नेचर में ज़्यादा एडजस्ट करेगी वो स्पीशीज सर्वाइव करेगी, survival of the fittest, nature उसको ही सिलेक्ट करेगा और वही स्पीशीज रिप्रोड्यूस करके अपना फैमिली बढ़ाएगी। नेचुरल सिलेक्शन तीन टाइप का होता है, पहला है स्टेबलाइजेशन, दूसरा है डायरेक्शनल और तीसरा है डिसरप्टिव। तो स्टेबलाइजेशन सिलेक्शन में हमको क्या देखने को मिलता है, लुक, हाँ, स्टेबलाइजेशन में हमको क्या देखने को मिलता है, here more individuals of a population acquire a mean character value. अगर आपको मैं सिंपल भाषा में बोलूँ तो स्टेबलाइजेशन सिलेक्शन यानी कि हम ऐसे ऑर्गेनिजम्स को सिलेक्ट करते हैं जो बीच में आता है, इंटरमीडिएट ऑर्गेनिज्म। स्टेबलाइजेशन सिलेक्शन यानी कि इंटरमीडिएट ऑर्गेनिज्म इधर पे सर्वाइव करेगा। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल, एक एग्जाम्पल ले लेते हैं, मोर नंबर ऑफ इन्फेंट, छोटे छोटे बच्चे हैं, ठीक है, more number of infant with intermediate weight survive better as compare to those who are overweight और दोज हु आर अंडरवेट। यानी कि समझो बच्चे जो पैदा होते हैं, कुछ बच्चों का वजन बहुत ज़्यादा होता है, वो ओवरवेट होते हैं, कुछ बच्चों का वजन बहुत कम होता है, माल नरिश्ड कुपोषित बच्चे, उनका वजन बहुत कम होता है। तो ये दोनों एकदम एक्सट्रीम केसेस है, या तो एकदम ज़्यादा या तो एकदम कम। अभी इन दोनों को बैलेंस करने के लिए नेचर किसको सिलेक्ट करती है, इंटरमीडिएट वाले बच्चे को, जो ना एकदम ज़्यादा वेट वाला है ना एकदम कम वेट वाला है। So they eliminate extreme condition and they survive, they select only intermediate form. अब इसकी वजह से होता क्या है कि हमको ज़्यादा वेरिएशन देखने को नहीं मिलते, ओके, जिसकी वजह से ज़्यादा इवोल्यूशनरी चेंज नहीं होता, बट नेचर में एक स्टेबिलिटी आती है, क्योंकि भाई थोड़ा बैलेंस बनाना भी ज़रूरी है, इसीलिए इस सिलेक्शन को बोलते हैं stabilization selection. And genetically stabilizing selection represents a situation जहाँ पे आपका पॉपुलेशन खुद को ज़्यादा एडजस्ट करता है। देखो सीधी सी बात है, आप, आपको एकदम ठंडे एरिया में रहना है या आपको एकदम गर्म एरिया में रहना है, लेकिन अगर आपको ऐसी जगह रहनी पड़ी जहाँ पे ह्यूमिड एनवायरनमेंट है, ठंडी भी है गर्मी भी है, तो आपको एडजस्ट करना पड़ेगा। तो जो स्पीशीज दोनों कंडीशन में एडजस्ट करेगी नेचर उसको सिलेक्ट करेगा। ये देखो, ये आपका ओरिजिनल पॉपुलेशन है, मतलब या तो ओवरवेट या तो अंडरवेट।
और ये आपका पॉपुलेशन आफ्टर सिलेक्शन यानी इंटरमीडिएट पॉपुलेशन, यानी जिसका ना तो वजन बहुत ज़्यादा है, जिसका ना तो वजन बहुत कम है, जो एवरेज वजन का बच्चा है उसके सर्वाइवल के चांसेस ज़्यादा है, क्योंकि उसको बहुत ज़्यादा खाना भी नहीं चाहिए या बहुत कम खाना भी नहीं चाहिए, उसको जितना मिलेगा उतने में वो एवरेज सर्वाइव कर सकता है। So this is stabilization selection. Why stabilization selection is important to maintain the balance in ecosystem. Okay, next आता है डायरेक्शनल सिलेक्शन। सिंपल भाषा में अगर मैं इसको आपको एक्सप्लेन करूँ तो इसमें हम क्या करते हैं, natural selection act to eliminate one of the extreme of phenotypic range and favour the other. इसमें हम एक स्पीशीज, एक टोटल स्पीशीज डिलीट कर देते हैं और सिर्फ एक ही स्पीशीज सर्वाइव करती है। सिंपल एग्जाम्पल अगर मैं दूं तो इंडस्ट्रियल मेलानिज्म का हमने एग्जाम्पल देखा था, white moth and black moth. आपको फोटो दिखाती हूँ, वन सेकेंड। इंडस्ट्रियल मेलानिज्म में हमने जो एग्जाम्पल देखा था व्हाइट मॉथ और ब्लैक मॉथ का, इसमें, इसमें ब्लैक मॉथ सर्वाइव कर गई और आफ्टर इंडस्ट्रियल, ये आफ्टर इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन है, ये बिफोर इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन है। जब इंडस्ट्रीज का रेवोल्यूशन स्टार्ट हुआ तो कार्बन का धुआँ निकलना स्टार्ट हुआ, जिसके वजह से आपकी लकड़ी काली होने लगी, जिसके वजह से काले इंसेक्ट का सर्वाइवल रेट बढ़ गया, क्योंकि बर्ड्स को, प्रीडेटर्स को वाइट इंसेक्ट जल्दी दिख के आने लगे, इसीलिए वाइट इंसेक्ट जल्दी पकड़े गए और इनकी डेथ जल्दी हो गई, और ब्लैक इंसेक्ट पकड़े नहीं जा रहे थे, इसीलिए नेचर ने इनको सिलेक्ट किया, जिसके वजह से इनका सर्वाइवल बढ़ गया, यानी कि ये सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट की स्पीशीज हो गई। तो इसको बोलते हैं डायरेक्शनल सिलेक्शन। क्या बोलते हैं इसको हम, ये देखो डायरेक्शनल सिलेक्शन, यानी जो स्पीशीज सबसे ज्यादा स्ट्रांग होगी वही सर्वाइव करेगी। So directional selection operates for many generation, जिसके वजह से हमको इवोल्यूशनरी ट्रेंड यानी न्यू ऑफस्प्रिंग्स देखने को मिलते हैं, और एक कंडीशन से दूसरा कंडीशन हमको मतलब पूरा सडन चेंज, ड्रास्टिक चेंज देखने मिलता है। ये अपना ओरिजिनल पॉपुलेशन है व्हाइट इंसेक्ट, ये अपना न्यू पॉपुलेशन है ब्लैक इंसेक्ट, मतलब देखो कितना ज़्यादा चेंजेस हुआ है। यस एवरीबॉडी, तो दिस इज डायरेक्शनल सिलेक्शन। जैसे हमने लास्ट टू लास्ट टाइम पढ़ा था मस्किटोज के बारे में, ये मस्किटोज के ऊपर पेस्टिसाइड्स का कुछ असर नहीं होता, तो अगर आप केमिकल छिड़कोगे तो सिर्फ सेंसिटिव मस्किटोज मरेंगे, ये मस्किटोज जिंदा रहेंगे, जिसके वजह से इनका पॉपुलेशन बढ़ जाएगा। तो this is drastic change in graph. पहले इनका पॉपुलेशन ज़्यादा था, अब इनका पॉपुलेशन ज़्यादा हो गया। सो इसको बोलते हैं डायरेक्शनल सिलेक्शन। नेक्स्ट आता है disruptive natural selection method. What is this? यहाँ पे more number of individuals acquire peripheral character. Peripheral character यानी कि कुछ तो बीच का character. Okay, natural selection extreme phenotype, nature select, इस मेथड में क्या होता है, नेचर किसको सिलेक्ट करता है? देखो स्टेबलाइजेशन सिलेक्शन में हम इंटरमीडिएट ऑर्गेनिज्म को सिलेक्ट करते हैं, डायरेक्शनल सिलेक्शन में हम फिट ऑर्गेनिज्म को सिलेक्ट करते हैं, सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट। क्या आएगा इधर पे? Survival of the fittest.
ओके, और डिसरप्टिव सिलेक्शन मेथड में हम किसको सिलेक्ट करते हैं? स्मॉल ऑर्गेनिज्म को सिलेक्ट, सॉरी इंटरमीडिएट ऑर्गेनिज्म को सिलेक्ट करते हैं। ये देखो, nature select extreme phenotypes and eliminate, sorry इधर पे हम इंटरमीडिएट स्पीशीज को सिलेक्ट नहीं करते, I am so sorry, this is exactly opposite of stabilization selection. Stabilization selection में हमने इंटरमीडिएट स्पीशीज को लिया, इधर हम इंटरमीडिएट स्पीशीज को बिल्कुल नहीं लेंगे। यहाँ पे हम एक्सट्रीम फिनोटाइप सिलेक्ट करेंगे, मतलब या तो एकदम स्ट्रॉन्ग या तो एकदम वीक। हम इंटरमीडिएट ऑर्गेनिजम्स को डिलीट कर देते हैं, इसीलिए यहाँ पे आपको ग्राफ में दो पीक देखने को मिलता है। इधर पे ग्राफ में हमको एक ही पीक देखने को मिल रहा है क्योंकि एक ही स्पीशीज सर्वाइव करता है। इधर पे हमको ग्राफ में ओवरलैपिंग पीक देखने को मिलता है क्योंकि इधर पे हम इंटरमीडिएट स्पीशीज को सिलेक्ट करते हैं। तो इधर देखो हमने इंटरमीडिएट स्पीशीज किल कर दी है। This kind of selection is rare, ऐसा सिलेक्शन बहुत कम होता है, लेकिन इसके वजह से पूरा का पूरा एंटायर जीन पूल में चेंजेस हो जाते हैं। इसका एक सिंपल एग्जांपल देती हूँ। It was observed in the different beak size of African seed cracker finches. Finches करके जो बर्ड होते हैं, डार्विन के फेवरेट बर्ड है। तो क्या देखने को मिला कि बर्ड्स की जो मुंह का बीक का साइज होता है, उनकी चोंच की जो साइज होती है, ती वेगवेगळी असते। The available seeds were of two kinds. देखो सीड दो टाइप का था, एक स्मॉल सीड एक लार्ज सीड। तो लार्ज सीड खाने के लिए बर्ड्स के पास लार्ज बीक था, स्मॉल सीड खाने के लिए बर्ड के पास स्मॉल बीक था। लेकिन इंटरमीडिएट बीक वाला जो बर्ड है, ना तो वो ये वाला सीड खा पा रहा था, ना तो वो ये वाला सीड खा पा रहा था। Large beak size birds feed on large seed while small birds feed on small seed and their number was increased. Intermediate birds were unable to feed on any, any type of the seed. देखो ये बड़ा वाला सीड इनके मुंह में जा नहीं सकता था और छोटा वाला सीड से इनका पेट नहीं भरता था, तो इंटरमीडिएट वाली जो स्पीशीज थी वो ऑटोमेटिकली नेचुरल सिलेक्शन के वजह से एलिमिनेट हो गई। ये देखो अफ्रीका में दो टाइप के बर्ड्स थे, एक आपका लार्ज वाला बर्ड और एक आपका स्मॉल वाला, और इन दोनों का ही पॉपुलेशन बढ़ता है। इंटरमीडिएट बर्ड्स क्यों सर्वाइव नहीं करते हैं? Okay, because they are unable to open large seed. इनका साइज, मुंह का साइज छोटा है, तो they can open tough shells of large seeds. ये आपका बड़ा वाला बर्ड है, लार्ज बर्ड, ये आपका छोटा वाला बर्ड है। लेकिन इंटरमीडिएट वाला जो बर्ड है, ना तो वो बड़ा सीड खा पाएगा क्योंकि उस सीड की साइज बड़ी है, मुंह से ज़्यादा बड़ी सीड है, और वो छोटे वाला सीड भी नहीं खा पाएगा क्योंकि छोटा वाला सीड बार बार मुंह से नीचे गिर जाएगा, उनका पेट ही नहीं भरेगा। तो धीरे धीरे करके इंटरमीडिएट वाले बर्ड्स जो हैं वो एलिमिनेट हो जाएंगे, यानी कि मर जाएंगे। और लास्ट दो टॉपिक आइसोलेशन एंड स्पीशिएशन, देखो ये दोनों टॉपिक हमने बहुत डिटेल में 5.6 के टॉपिक में कवर किया है, मैं आपको दिखाती हूँ डिफरेंट टाइप्स ऑफ आइसोलेशन। रुको इधर देखो क्या दिया है।
हाँ, different types of isolation and speciation. ये देखो, मैं आपको ये डायग्राम दिखाती हूँ। हमने आइसोलेशन के अलग अलग टाइप्स पढ़े थे पूरा डिटेल में। आइसोलेशन दो टाइप का होता है, एक जोग्राफिकल आइसोलेशन, एक रिप्रोडक्टिव आइसोलेशन। जोग्राफिकल आइसोलेशन में या तो रिवर के वजह से आप जोग्राफिकली अलग हो जाते हो। रिप्रोडक्टिव आइसोलेशन में क्या होता है, आपका समझो गैमेट्स नहीं बन रहा है, या आप अलग अलग एनवायरनमेंट में रह रहे हो, हैबिटेट आइसोलेशन है, या टाइमिंग नहीं है बराबर, यानी एक गैमेट मेच्योर हुआ तो दूसरा मेच्योर नहीं है, या बिहेवियरल आइसोलेशन है, या मैकेनिकल आइसोलेशन है, या गैमेट बना लेकिन मर गया, या जाइगोट बन के मर गया, या हाइब्रिड ऑर्गेनिजम्स बने। तो ये सारे टॉपिक हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। तो आइसोलेशन मतलब क्या होता है, separation of organisms into sub units, यानी जब दो पॉपुलेशन के ऑर्गेनिजम्स अलग अलग जगह चले जाते हैं तो उसके वजह से वो न्यू ऑर्गेनिज्म से मिलके अपना न्यू फैमिली बनाते हैं। जैसे इंडिया से कोई बाहर चला गया फॉरेन में, तो उधर पे उसने अपना नया खानदान बना लिया। तो isolation restricts gene flow between discrete यानी non continuous population due to different barriers like geographical barrier. देखो, आइसोलेशन की वजह से ऐसा ज़रूरी नहीं है कि आप जहाँ पे न्यू एरिया में जाओगे तो उधर पे आपको आपका सेम स्पीशीज मिलेगा ही, तो आपको evolution करना पड़ेगा। ये पार्ट हमने ऑलरेडी डिटेल में कवर किया है। स्पीसिएशन मतलब क्या होता है, सेम सिंगल पॉपुलेशन के सब यूनिट्स जो है ये किसी ना किसी रीजन के वजह से जब आइसोलेट हो जाते हैं तो इनके खुद के बीच में पॉपुलेशन नहीं बढ़ेगा। मतलब अगर समझो आप इधर, आपके फैमिली में दो भाई बहन है, एक भाई फॉरेन चला गया, एक बहन इधर ही है। फॉरेन में जो भाई गया उसने फॉरेन लड़की से शादी की और फॉरेनर बच्चे पैदा किए। इंडिया में जो बहन है उसने इंडियन लड़के से शादी की, इंडियन बच्चे पैदा किए, बट दोनों के जेनेटिक कैरेक्टर्स चेंज हो जाएंगे, तो इसके वजह से क्या होता है, न्यू स्पीशीज बनती है। और इस टॉपिक को भी हमने प्रीवियस वीडियो में बहुत डिटेल में कवर किया है। तो I hope कि आपको आज का टॉपिक जो मेन टॉपिक था टाइप्स ऑफ नेचुरल सिलेक्शन, बाकी सब तो पहले वाला था, आज के वीडियो में एक ही नया टॉपिक था टाइप्स ऑफ नेचुरल सिलेक्शन, वो आपको अच्छे से समझ में आया होगा। स्टेबलाइजेशन सिलेक्शन में हम क्या करते हैं, इंटरमीडिएट सिलेक्ट करते हैं। डायरेक्शनल सिलेक्शन में हम क्या करते हैं, सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट को सिलेक्ट करते हैं। और लास्ट वाला अपना कौन सा सिलेक्शन था, डिसरप्टिव सिलेक्शन, उसमें हम या तो बड़ा ऑर्गेनिज्म सिलेक्ट करेंगे या तो छोटा, लेकिन इंटरमीडिएट को डिलीट कर देंगे। यस, तो ऐसे ही अमेजिंग वीडियोस के नोटिफिकेशन पाने के लिए और फ्री नोट्स डाउनलोड करने के लिए of class 11th and 12th PCMB हमने टारगेट पब्लिकेशन की सॉफ्ट कॉपी आपको प्रोवाइड की है। आपको बस टेलीग्राम पे जाना है, ज्ञान सॉरी प्ले स्टोर पे जाना है, टेलीग्राम ऐप डाउनलोड करना है, उस पर सर्च करना है Gyanlab एपी और ये ग्रुप ज्वाइन करना है। यहाँ पर आपको गूगल ड्राइव की लिंक दी गई है, तो उस ड्राइव के लिंक से आप अपने नोट्स डाउनलोड कर सकते हो, which is absolutely free of cost. And you can also subscribe to our channel Gyanlab NCERT for your NEET preparation.
और अगर पढ़ते पढ़ते आपको बोर हो जाए तो एंटरटेनमेंट के लिए हमने अपना लाइफ बफरिंग वाला चैनल भी बनाया हुआ है। You can also become a member of our life buffering channel. I hope आपको ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल लगी होगी। सो मेक श्योर कि सबसे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पे क्लिक करो ताकि एक भी नोटिफिकेशन मिस ना हो, और फिर अपने फ्रेंड्स के साथ इस चैनल को शेयर करो। आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करो, क्योंकि मुझे बहुत मेहनत लगती है ये वीडियोस बनाने में, तो आपके लाइक से मुझे थोड़ा बहुत मोटिवेशन मिल जाता है। और मैंने आपसे वीडियो की स्टार्टिंग में पूछा था कि चैप्टर सिक्स का डिलीटेड पार्ट पहले कवर करूँ या चैप्टर नाइन का, तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताओ which part you want me to cover first, and I will see you very soon. Bye bye everybody, thank you, stay tuned.